ओम। भक्तों, आपने पिछले अंक में महारानी मंदोदरी और महारानी तारा के जन्म और उनके विवाह के रहस्य जाने। आज के इस अंक में ये जानते हैं कि जब मंदोदरी का विवाह किष्किंधा के राजा महात्मा बाली से हो गया, फिर वो लंका के राजा रावण की पत्नी कैसे बनी। आज की कथा मंदोदरी का हरण और अंगद के जन्म के रहस्य की बात जानते हैं। आगे की कथा ये है। बाली की वरदानी शक्ति दिन दूनी रात चौगनी बढ़ती थी। इसका प्रमुख कारण उसकी तपस्या और पूजा पाठ ही था। वो सुबह शाम ऋषियों की तरह संध्या बंदन किए बिना अपना दिन या रात शुरू नहीं करता था। जब किसी शत्रु का वध करता था तो उसके बाद उसके पाप के निवारण हेतु तपस्या अवश्य करता था। एक बार की बात है, महाराज बाली तपस्या कर रहे थे। उधर ब्रह्मा और भगवान शिव के वरदान पाने के बाद मदांध रावण तीनों लोकों में युद्ध छल बल से किसी न किसी प्रकार सबको हराया करता धीरे धीरे पूरे पाताल, आकाश, अंतरिक्ष को जीत चुका था। अब वो पृथ्वी के समस्त राजाओं से बारी बारी युद्ध करके अपने अधीन कर रहा था। इसी उद्देश्य से वो किष्किंधा आया और बाली से युद्ध की मांग की, परंतु बाली उस समय तपस्या में बैठे थे। रावण बार बार उनके ध्यान को भंग करने की कोशिश कर रहा था, जिससे क्रोधित होकर बाली ने रावण को पकड़ करके अपनी बगल में दबाकर छह महीने तक तपस्या करता रहा। रावण कुछ नहीं कर पाया, चुपचाप दबा पड़ा रहा। छह महीने बाद तपस्या खत्म करके फिर उसने रावण से पूछ लिया कि अब बताओ, युद्ध की मांग कर रहे थे, अब आओ मैदान में युद्ध करते हैं। परंतु रावण ने इसके पहले ही हार मान ली और मन में दुश्मनी की गांठ बांध ली और मौके की तलाश में रहने लगा। उसने कोई युद्ध नहीं किया और माफी मांग करके चला गया। अगले वर्ष फिर बाली पहले की भांति अपने परम प्रिय भ्राता सुग्रीव को कार्यवाहक राजा बनाकर तपस्या करने लगा। भ्रात प्रेम व्रत सुग्रीव भी ज्यादातर समय भाई के आसपास ही गुजारता था। अतः अपने गुप्तचरों से सूचना पाकर रावण किष्किंधा में ऋषि के भेष में आता है।
और बाली की आज्ञा थी कि उसके राज्य में किसी भी ऋषि की आज्ञा को ईश्वर की आज्ञा माना जाए, उनकी सेवा की करें। दूत से ऋषि का आगमन सुनकर के महारानी मंदोदरी अपनी देवरानी तारा के साथ आकर ऋषियों को भोजन सेवा के लिए खुद आ गईं। मौका पाकर रावण ने दोनों को बलपूर्वक पकड़कर अपने विमान में डालकर हरण करके लंका की तरफ चल देता है। मंदोदरी उस समय गर्भवती थी और बाली की संतान को जन्म देने वाली थी। मंदोदरी ने अपने पुत्र और तारा को बचाने के लिए एक युक्ति सूची सोची और रावण से बोली कि हे राक्षस राज, आपकी बड़ी प्रशंसा सुनी है कि आप बड़े बलवान हैं, वरदानी हैं, और जब हमारे पति घर पर उपस्थित थे, आप युद्ध से जीतकर मुझे ले जाते तो वीरता थी, पर यह चोरी और कायरता है। रावण बोला कि आपकी सुंदरता मैंने दैत्यों, देवताओं और मनुष्यों सबके मुंह से सुनी थी, देखने की इच्छा हुई, आज देखा तो अपने आप को रोक नहीं पाया। बाली को वरदान है, उसके सामने कोई भी जीत नहीं सकता, इसलिए छल करना पड़ा और छल बल की छल बल भी युद्ध नीति का एक अस्त्र है। मंदोदरी ने पूछा कि अगर तपस्या से लौटने के बाद बाली तुमको मारेगा तो कौन बचाएगा? रावण बोला कि तुम जैसी सुंदरी अगर कुछ माह के लिए भी मेरी पत्नी रहे तो फिर अकाल मृत्यु भी आ जाए तो कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता। मंदोदरी ने बोला कि अगर बीच का रास्ता निकाला जाए तो दोनों राज्यों के निर्दोष सैनिक मरने से बच सकते हैं, तुम और बाली दोनों बच सकते हो। रावण बोला, मैं तैयार हूं। मंदोदरी ने कहा कि मैं तुम्हारे साथ चलूंगी, पर मेरी देवरानी तारा को किष्किंधा में छोड़ना होगा। रावण ने मान लिया कि तारा को पुनः किष्किंधा में वापस करने चल पड़ा और तारा को महल की छत पर उतार दिया। वो फिर मंदोदरी को लेकर चलता है तो मंदोदरी कहती है कि मैंने सुना कि आपकी गर्जना इतनी भयंकर है कि जिसको सुनकर महिलाओं के साथ पशुओं के भी गर्भ गिर जाते हैं। उसने कहा, हाँ ये सच है। तो मंदोदरी बोली कि मैं वो गर्जना सुनना चाहती हूँ। रावण ने बड़ा अट्टहास किया जिससे पूरे ब्रह्मांड में आवाज गूंज गई। इतनी भयंकर आवाज से रानी मंदोदरी के गर्भ का भी स्राव हो गया और उनका पुत्र समय से पहले ही पैदा हो गया। अब मंदोदरी ने पुनः प्रार्थना की कि इस बच्चे को तारा के पास <clears throat> छोड़ दो ताकि इसका पालन पोषण हो, इस निर्दोष को आप जिसका है उसी को देकर मानवता का परिचय दो।
रावण ने मंदोदरी की ये बात भी मान ली और पुनः विमान वापस किया और मंदोदरी को महल के छत पर उतारकर बच्चे को तारा को सौंपने के लिए छूट दे दी। मंदोदरी ने अपने महल में पहुंचकर अपने बालक का नामकरण किया और उसका नाम अंगद रखा और बालक तारा को देते हुए बोली कि आज से तुम ही इसकी माता होगी। मुझे अपने राज्य, अपने राज्य की निर्दोष जनता और युद्ध को रोकने के लिए, अपने पुत्र को बचाने के लिए, परोपकार के लिए रावण के साथ जाना ही होगा। और वो रावण के साथ लंका चली गई। रावण ने मंदोदरी से गंधर्व विवाह करके उसको लंका की महारानी का पद दे दिया, जिससे मंदोदरी रावण से, रावण के साथ उसकी पटरानी बनकर रहने लगी। और कालांतर में मंदोदरी रावण से गर्भवती हो गई। पूरे एक साल की तपस्या का व्रत लिए हुए महाराज बाली इधर जब अपनी तपस्या खत्म करते हैं और सुग्रीव की सेवा भाव से वो इतना खुश होते हैं कि भाई को गले लगाया और प्रसन्न होकर अपने राज्य को वापस आ जाते हैं। परंतु राज्य में जब तारा से सारी घटना वृत्तांत सुनकर सुग्रीव को राज्य की रक्षा के लिए छोड़ा और खुद अत्यंत क्रोध में भरकर लंका के लिए प्रस्थान किया और रावण को ललकारते हुए लंका में विचरण करने लगा।
रावण निकल निकल, कहाँ चोरों की तरह छिपा है? आज मेरे हाथों तुझे कोई नहीं बचा सकता। <laughs> मैं हूँ बाली, कहाँ छिपा है? निकल।
राजा रावण डर से कांपता हुआ कभी इस महल से कभी उस महल में छिपता हुआ घूम रहा था। उसका कोई उपाय नहीं सूझ रहा था। तब मंदोदरी ने लंका में नरसंहार रोकने के लिए पुनः परोपकार की भावना से रावण का साथ दिया और बाली के क्रोध से बचने का उपाय बताया। रावण ने दूत को भेजकर बाली को राजमहल में बुलवाया और मंदोदरी के पीछे खड़ा होकर अत्यंत दीन भाव से बोला कि हे महाराज, मैं ब्राह्मण पुत्र हूँ, अपने का पूरी तरह पालन करूंगा। आपकी महारानी को आदर के साथ आपको सौंपा। आप अपने, आप पहले हमारा आतिथ्य स्वीकार कीजिए और मेरे साथ भोजन करो, मेरी दोस्ती स्वीकार करो। रावण ने के दिन ये वचन सुन करके, दीन वचन सुन करके और मंदोदरी की प्रार्थना सुन करके बाली का क्रोध शांत हुआ और वो भोजन करने के लिए रावण के साथ उसकी रसोई में बैठ गया।
जैसा कि सभी सनातनियों को पता है कि भोजन हमेशा पृथ्वी पर बैठकर लकड़ी के पटरे पर उकड़ू बैठा जाता है। पैर की उंगली पृथ्वी को स्पर्श करती रहती है, परंतु एड़ी पटरे के ऊपर रहती है। दोनों हाथ दोनों पैरों के बीच में रखकर दाएं हाथ से भोजन को खाया जाता है और भोजन करते समय मौन रहा जाता है। यही भोजन का तरीका है। परोसने वाली स्वयं रानी मंदोदरी थी। उसने दो थाल में स्वादिष्ट भोजन परोसे और रावण और बाली के सामने रख दिए। बाली ने ओम पूर्णमिदाय पूर्णेन्दु वाला भोजन के पूर्व ईश्वर को समर्पित करने वाला मंत्र पढ़ने में अपनी आंखें बंद कर ली, परंतु रावण ने अपनी थाली में एक ग्रास खाकर फिर दूसरा ग्रास तोड़कर उसमें ही रखकर अपनी थाली बाली की थाली से बदल देता है। मंदा मंदोदरी को पता था कि बाली कभी भी किसी का जूठा भोजन नहीं कर सकता था, इसलिए उसने ही रावण से यह काम करवाया था। बाली ने ऐसा करते देखकर खड़े होकर के अत्यंत क्रोध से गर्जना की,
रावण,
जिसको सुनकर लंका में मंदोदरी समेत बहत्तर हजार राक्षसियों के गर्भ एक साथ गिर गए। पूरी लंका में चारों तरफ हाहाकार मच गया। रावण ने अपनी मृत्यु पक्की समझकर पुनः मंदोदरी के पीछे छुप गया। गर्भ स्राव के दर्द को समेटे हुए मंदोदरी पुनः हाथ जोड़कर बाली से बोली कि हे महात्मा, हे वैष्णव, हे बलवानों में श्रेष्ठ महाराज बाली, आपके सामने रावण एक तुच्छ प्राणी है। ऋषि विश्वश्रवा का पुत्र है। आप तो ऋषियों के रक्षक हैं, फिर ऋषि पुत्र का वध कैसे कर सकते हैं? इसके अपराध को क्षमा कर दो। वैसे भी मैं अब आप जैसे महात्मा की पत्नी बनने लायक नहीं रही। आप जब आप इसके एक बार चखे हुए भोजन को नहीं खा सकते हो तो ये मेरे साथ सब कुछ कर चुका है और ये रक्त स्राव जो आपकी गर्जना से हो रहा है, इसकी संतान पैदा होने वाली है। मैं आपके योग्य नहीं रह गई। मंदोदरी की बात सुनकर बाली का क्रोध कम हुआ, परंतु उसने कहा कि इसने हमारी अपनी गर्जना से हमारे पुत्र अंगद को समय से पूर्व जन्म करवाकर उसको शारीरिक रूप से कमजोर किया है। अतः आज लंका की कोई भी गर्भवती अपने बच्चे को रोक नहीं सकती। और ऐसा कहकर पुनः अट्टहास करता है,
<laughs> मैं हूं बाली।
जिससे लंका की सारी स्त्रियों के गर्भ एक साथ गिर जाते हैं। बाली ने रावण को पुनः माफ किया और जीवन दान दे दिया। मंदोदरी रावण का पहला पुत्र नारंतक, जो मंदोदरी और रावण से पहला पुत्र जो नारांतक, जो सतवासे मास में और ज्येष्ठा के मूल नक्षत्र में पैदा हुआ, अर्थात गर्भ के सातवें महीने में जो बच्चा पैदा होता है उसे अशुभ माना गया है। ज्येष्ठा के मूल में पैदा होने से पिता की मृत्यु निश्चित होती है। अतः आचार्यों ने जो उपाय बताया वही रावण ने किया। उसने सभी बहत्तर हजार बालकों को नदी में एक साथ बहा दिया, जो बहकर नदी के बीच में खड़े एक बट वृक्ष तक पहुंचते हैं और उसी से चिपक कर उसके दूध को चाटते हुए पीते हुए बड़े होते हैं। और फिर कौन इनको पालता है, इसकी कथा हम आपको अगले प्रसंग में सुनाएंगे। इस तरह से मंदोदरी हमेशा के लिए रावण की पटरानी बन गई और बाली अपने महल को वापस चला जाता है और अपने पुत्र बालक अंगद का पालन पोषण करता है। वहीं तारा और सुग्रीव से एक पुत्र दधिबल पैदा होता है और ये दोनों ही बालक फिर तारा का दूध पी करके बड़े होते हैं और तारा हमेशा दधिबल से अंगद को ज्यादा प्यार करते हुए उसने बच्चों को पालन पोषण किया। अब इसका नारांतक की कथा अगले प्रसंग में। ओम नमः शिवाय। ओम हरि ओम। प्लीज़ सब्सक्राइब करें हमारे adarsh dharam यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन क्लिक करें ताकि सारे वीडियो आपको समय से मिलें। धन्यवाद।